ओम शीगडेशाय नमा रादराय दोस्तों आप सभी का मेरे चनल बतकता एसलोजर में स्वागत है दोस्तों आज की वीडियो में हम जानेंगे कि 4 मन्थ प्रेगनेंसी के दोरान वो कौन से सटीक लक्षन दिखाई देने लगते हैं जिससे कि आप काफी हद तक अनुमान लगा सकते हैं कि आपकी होने वाली जो संतान है वो एक लड़का होगा या लड़की होगी दोस्तों ये लक्षन बहुत ही सटीक है और 4 मन्थ प्रेगनेंसी में अधिकतर गर्वती महिलाओं में दिखाई देते हैं सबसे पहले लक्षन की बात करें तो दोस्तों अगर 4 मन्थ प्रेगनेंसी के दोरान अगर आपको बहुत अधिक चटपटा खाने का मन करता है यानि आपको तीखी चीजे ज़्यादा पसंद आ रही हैं तो ये साइन देखे लड़का होने का माना जाता है वही पर अगर आपको 4 मन्थ प्रेगनेंसी के दोरान मीठा ज़्यादा पसंद आ रहा है तो ये लक्षन देखे लड़की होने का माना जाता है दूसरा बहुत ही सटीक लक्षन है दोस्तों अगर 4 मंद प्रेगनेंसी के दोरान अगर आपको अपने बच्चे की मुमेंट फिल नहीं हो रही है तो ये लक्षन देखे लड़का होने का माना जाता है वहीं पर अगर आपको पांचवे महिने में या चौथे महिने के बिलकुल आखरी दिनों में अगर अपने बच्चे की मुमेंट फिल हो रही है तो ये लक्षन में देखे लड़का होने का माना जाता है वहीं पर अगर आपको मतलब 4 मन्थ पहले से ही अगर अपने बच्चे की मुवमेंट फिल शुरू हो गई है तो ये लक्षन देखे लड़की होने का माना जाता है अगला लक्षन बहुत ही सटीक लक्षन है दोस्तों अगर 4 मन्थ प्रेग्नेंसी के दौरान ही अगर आपको अपने बच्चे का जो वेट है भार है अगर नाभी के निचले हिस्से में जादा तर महसूस होने लग गया है तो ये लक्षन देखे लड़का होने का माना जाता है और 4 मन्थ में ही अगर आपकी तम्मी दिखने लग गई है तो ये लक्षन भी लड़का होने का माना जाता है अगला लक्षन बहुत ही सटीक लक्षन है दोस्तों अगर 4 मन्थ प्रेग्नेंसी के दौरान ही अगर आपकी नाभी लाइन बननी शुडू हो गई हलकी हलकी आपको जहातर दर्द महासूस होता है पैर या मतलग आपको दर्द होना अगर आपको जहातर दर्द होने लग गया है तो ये लक्षन भी लड़का होने का मना जाता है दोस्तों वीडियो पसंद आही है तो इसकर लाइक शेयर जरू करें आप सभी को ओम शी गले शाय नमो